वेलकम टो पर चैनल हम बात करने वाले हैं कोचन से पाइड के उपर फिलाल हम करेंटली डेली चार्ट पर हैं हमारे मेंबर्स नहीं रिक्वेस्ट किया है तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी अनलिस चाहिए स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो इंडेक्स अनलिस के मैंने आपको इसमें सेलिंग दिया हुआ है 2200 के आसपास से और फिर डीटेल में एनलिस भी आपको सेयर किया है यहाँ पर भी नेगेटिव आपको मैंने कहा था कि सपोर्ट नहीं लेगा आने वाल टाइम में 1400-1300 का लेवल मिल सकता है यह सारा एनलिस हो चुका है अभी के हम समझ नहीं पाते हैं उसको कि क्या करना है तो अगर हम सिंपल समझते हैं अभी करेंट लेवल के कोडिंग तो फिल्ल शूक अंडर वेल्यू ट्रेट कर रहा है ये बहुत कलियर है मतलब करेंट लेवल से अगर आपको लॉंग टर्म के लिए जाना रहें लॉंग टर पांस सो के लेवल पर टेट करें तेरा सो का लेवल हो गया बारा सो का लेवल हो गया ग्यारा सो का हो गया और एक हजार का हो गया यह चार लेवल है जहां पर हम एड़ान कर सकते हैं कब तक रिवर्सल दिख सकता है तो अगर मैं नॉर्मल मोमेंटम की बात करता हूँ, नॉर्मल चार्ट की बात करता हूँ, तो जनरली इस टाइप के चार्ट बनने के बाद, छे महीने से एक साल के आसपास का टाइम लगता है, श्टॉक को रिवर्स करने के लिए, मिनिमम, मिनिमम टाइम फ्रेम, मैगजिमम, मैगजिमम द तो सबका सेम कंदिसन है और भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिनके फंडामेंटल्स अच्छे है जिनका फ्यूचर अच्छा है ग्रोथ अच्छा देख सकते हैं यह सेम टाइप के स्टॉक है तो इनको जाकर चेकाउट करना तो आपको सौंज में आएगा मोमेंटम कैसे करता है हो सकता है इसमें सार्फ मोमेंटम हो जाए कुछ इस्टॉक में सार्फ मोमेंटम भी हो जाता है बड़ जनरली बहुत कम होता है ऐसा ठीक है तो अगर हम होगराल बात करते हैं जहां से सैलिंग आया है तो करीब अभी अगर आप देखोए छे महीने का टाइम फ्रेम और यहां एक रेवर्स देखने क्लिए मिल जाए मैं सार्फ नहीं होका है एक मिन नहीं किन चाहिए चैज्ट से लेना बहुत जाएंगा लजाब मेंटम प्लान जाएं तो फिर वा ज्यादा टाइम सस्टेन mid term का time frame है 1 साल से 3 साल या long term का time frame है 5 साल से 15 साल तो आप इसको अभी current level से plan कर सकते हो add करने के लिए बहुत अच्छी levels पर है undervalued है यहाँ current level से अभी अगर हम बात करते हैं तो यहाँ से आप 10% से लेकर करीब 20% तक का correction और देख सकते हो तो जहाँ maximum अभी plan कर सकते हैं वो करीब 20% तक का और level है जो आपको down दे सकता है downside पर मिल सकता है तो इस तरीके से हमें position add करना start कर सकते है current level से तो यह levels अच्छी होने वाले हैं यहाँ से कोई major start selling हो जाएगा इसके chances थोड़े से कम है अब जो selling होगा वो हो सकता है आपको थोड़ा सा slow देखने claim ले मतलब जिसमें buying भी आएगा जिसमें selling भी आएगा और consolidation type का momentum रहेगा volatile momentum रहेगा तो इस तरीके का momentum यहाँ पर बन सकता है तो reversal के लिए stock अच्छा है but same time reverse करेगा इसके chances कम है कि एक महिने दो महिने में ही return कर जाएगा वो chances कम है लेकिन हाँ mid term से long term में एक अच्छा reversal इस point से या 10-20% के बाद हमें अच्छा momentum देखने के लिए मिल सकता है बाकि ऐसे किसी भी stock पर आपको analysis चाहिए तो stock का नाम comment कर सकते हो वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चेल को subscribe करना मत भूलीगा thank you so much